अच्छा तो ये वज़ा है कि करन कुंदरा ट्रोफी के इत्तू से पास आकर भी ट्रोफी से हाथ धो बैठे और ये ट्रोफी तेजिस्वी को मिल गई क्या इस सीजन के सीजन 15 के सबसे महंगे कंटेस्टन्ट होने का जो एक ताज उन्होंने पैना था वो काटो का ताज बना और उसके चलते उन्हें ट्रोफी नहीं मिली बहुत सी बाते हैं बहुत सी यादे हैं और आप लोगों को वही बात बताना चाहता हूँ स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है टैली घजाना अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक का फॉलो नहीं किया है तो बनादन कर लीजिए बल आइकन को भी जरूर प्रेस करें एंड इंस्टिग्राम पे अगर फॉलो करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है जरूर फॉलो करें काफी लोगों ने मुझसे पूछा क्या बज़ा हो सकती है राहूल भाई ये बताओ मुझे इंस्टिग्राम पे टीम करते हैं और साथी साथ कॉमेंट सेक्शन में भी प कुंद्रा 4.5 क्रोड का मस्त पैकेज बनाया उन्होंने बिद बॉस के घर का और ऐसे में करन कुंद्रा के पास अच्छा खासा पैसा है जिसके चलते वो लोगों के दिलों पर राज भी कर रहे थे साथी पैसे भी चाप रहे थे अब करन कुंद्रा का कही न कहीं ये जो सब सबसे महेंगे होने का ताज है ये कहीं न कहीं कांटों से भरा हुआ निकला दोस्तों आपको याद होगा तो रश्मी देश आई सीजन 13 की सबसे महेंगी कंटेंडर थे लेकिन क्या वो ट्रोफी जीती नहीं जीती बिग बॉस 14 में जास्विन भसिन को कह रहे थे सबसे महें क्या वो ट्रोफी जीती गहां नहीं जीती तो आप लोगों को बताना जाता हूं कि सबसे महें जो कंटेंडर होते हैं कहींना कहीं उनके लिए एक टोमन कंडिशन शायद आजाता है कि आप सबसे महेंगे आपको पैसा मिल रहा है कि वह तोप 5 मिल सकती है जो तोड़ा सक तेज़शवी को मिल गई देखें तो क्या हुआ टोफी तो यह टोफी है तेज़शवी के पास जाए करन के पास जाए क्यों तो फोरएवर है न और तेज़वन को नजर भी न लगे इविल आइस ऑफ टेज रहें बहुत लोग बहुत लोग बहुत लोग बाते करें तो मैं नहीं चाहता कि तेजग को नजर लगें आपको क्या है कहना ज़रूर बताएं चलता हूं दस्तों अपना ख्याल रखें बाबाई